नमस्ते, Sandeep Ke Sawal में आपका स्वागत है। आज हम लोग थोड़ा बात कर लें ये जो BSNL के साथ अभी एक व्यवहार हो रहा है, और ये बात इसलिए आवश्यक है कि हाल के दिनों में आप लोगों ने देखा होगा पिछले दो चार पाँच छः महीने से कि बात करना मुश्किल है, कॉल ड्रॉप बहुत ज़्यादा है, कॉल छूट रही हैं, और अब एक जनरल परसेप्शन ये है कि भाई Jio ले लो वो बहुत अच्छा चलता है, Jio ले लो ये बहुत अच्छा चलता है। इसके पीछे एक बैकग्राउंड है, ये पिछले 20 साल की मेहनत का फल है हमारे सरकारी उन लोगों का जो ये चाहते हैं कि सरकारी उद्योग से BSNL खत्म हो और कैसे ये जाके प्राइवेट हाथों में चला जाए। कर लो दुनिया मुट्ठी में, जब धीरूभाई अंबानी ने एक नारा दिया था 2000, उनके लड़कों ने नारा दिया था, तो कर लो दुनिया मुट्ठी में तो हुई चाहे ना हुई, लेकिन भारत को की बीएस, भारत की संचार सेवा को तो Jio बिल्कुल अपनी मुट्ठी में करने को करीब करीब उसकी मुट्ठी में आ चुकी है। तो Sandeep साहब, मैं जो, जो पहली चीज आपसे आ रही है, आप कुछ कागज लेके आए हैं और आप बता रहे थे कि कैसे, अ, एक योजना के तहत जिसमें कागजी, कागज आपके पास हैं, BSNL की लाइन को Jio ने यूज किया अपने कारोबार को प्रमोट करने के लिए, वो थोड़ा उसके बारे में थोड़ा डिटेल बताएँ।
जी नमस्कार। अ, आनंद जी, अ, ये जो मामला है वैसे तो ये सब लोगों की जानकारी में है कि किस तरह से सरकारें हमारी, खासकर से जब, खास करके जब से इस देश में नई आर्थिक नीति लागू हुई है, निजीकरण, अ, उदारीकरण और वैश्वीकरण वाली, <clears throat> उसने जानबूझ के निजी कंपनियों को बढ़ावा दिया है। और ये तो मोदी जी ने अभी धड़ल्ले से सरकारी परिसंपत्तियों को बेचना शुरू कर दिया है, लेकिन ये, अ, काम तो, अ, बहुत, अ, कहना चाहिए कि योजनाबद्ध तरीके से कि सरकारी संस्थानों को कैसे असफल करो और निजी संस्थानों को कैसे फ़ायदा पहुंचाओ, ये काम इस देश में उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू हो गया है। और मैं आज आपके सामने खुलासा करने जा रहा हूँ। अ, ये सबको मालूम है कि BSNL बंद हो रही है, कर्मचारियों को ज़बरदस्ती जो है वीआरएस दिया जा रहा है।
वीआरएस और
और, अ, ये तो सबको मालूम है कि किस तरह से आपने खुद ही बताया कि Jio पहले उसने छः महीना, अ, मुफ्त सुविधा दी और हमारे प्रधानमंत्री, पहली बार ऐसे भारत में हुआ कि प्रधानमंत्री किसी निजी कंपनी के विज्ञापन में आते हैं। और आज आप देखें कि धीरे-धीरे करके सब लोग, अ, Jio का इस्तेमाल कर रहे हैं और दिन प्रतिदिन उनके शुल्क भी बढ़ते जा रहे हैं। अब जब BSNL ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद आपके सामने कोई चारा नहीं रहेगा सिवाय इसके कि आप Jio का फ़ोन इस्तेमाल करें। तो ये पूरी साजिश जो हुई है ये कैसे हुई है, देखिए मैं यहाँ स्पष्ट कर दूँ कि वैसे तो मैं सोशलिस्ट पार्टी से जुड़ा हूँ तो ज़ाहिर है कि समाजवादी नीतियों को मानता हूँ। मैं मानता हूँ कि जो बड़े उपक्रम हैं, जैसे रेलवे है, दूरसंचार है, पूरा ही यातायात बल्कि शिक्षा है, स्वास्थ्य है, ये सब सरकारी हाथों में होना चाहिए। लेकिन कुछ क्षेत्रों को निजी क्षेत्र के लिए खोला जा सकता है, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। और निजीकरण भी दो प्रकार का है। देखिए, एक तो निजीकरण वो भी है जो फुटपाथ पे सब्जी और फल बेचते हैं और उनके ऊपर भी बड़ा भारी संकट है। हमारे मंडी के मित्र बताते हैं कि आजकल फुटपाथ पे बैठने नहीं दिया जा रहा है, ये भी साजिश है ताकि आपको मॉल में जाके सब्जी खरीदनी पड़े। तो आप छोटे जो निजीकरण है, जो जिससे कि एक छोटे स्तर पे एक एक व्यक्ति, एक परिवार, एक व्यवसायी अपनी रोजी रोटी चला रहा है, उसको ख़त्म करके आप सारा व्यापार आप बड़ी कंपनियों के हाथ में सौंपना चाहते हैं। इस निजीकरण के तो हम लोग खिलाफ हैं निश्चित रूप से। और आज मैं जो आपके सामने खुलासा करने जा रहा हूँ, ये एक केस मैंने ही किया था। ये केस का नंबर है 2530, 2012 का केस है ये, इलाहाबाद हाई कोर्ट में किया गया था। इस केस को करने के बाद 2013 में एक जांच समिति बनाई गई। जांच समिति में जो अधिकारी थे VP Singh, DDG term UP East, SK Arya director DS2 DOT HQ और हरीश कुमार डायरेक्टर आईएमएस मेरठ। इनकी और हमारी पिटीशन इस बात को लेके थी कि BSNL के कुछ कर्मचारी फर्जी नंबरों से इंटरनेशनल कॉल करा रहे थे और वो नंबर भी आप सुनेंगे तो आप हैरत में पड़ जाएंगे। वो नंबर था 532, जो इलाहाबाद का कोड है, zero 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 zero. ये नंबर आपने कभी सुना नहीं होगा। ये टेलीफोन नंबर है जिसका इस्तेमाल करके, और उत्तर प्रदेश से जहां तक मेरी जानकारी है इंटरनेशनल कॉल के लिए सिर्फ लखनऊ में एक गेटवे है, वहां से होती है। लेकिन कानपुर में एक गेटवे क्रिएट करके BSNL से कॉल हैंडओवर कर दी जाती थी वीएसएनएल को, जो विदेश संचार निगम लिमिटेड था। और ये इलाहाबाद के इस नंबर से सत्तर हजार आठ कॉलें हुई हैं। और इसके अलावा कुछ अन्य नंबर है जिसमें एक नंबर 532 और आगे 3 लगा है, ये मुझे बताया गया है ये 3 ये रिलायंस को नंबर दिया गया था। तो रिलायंस कंपनी को कॉल कराई गई है सात हजार एक सौ छाछठ। ये संख्या कम लग रही होगी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सिर्फ 4 महीने में रिलायंस के ऊपर BSNL ने खुद पांच लाख सात हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपए का जुर्माना लगाया है, क्योंकि उसने अवैध तरीके से BSNL के नेटवर्क का इस्तेमाल किया। तो अब जब आप सोचिए कि सिर्फ़ अगस्त से लेके नवंबर 2003 के चार महीनों में अगर पाँच लाख का जुर्माना है तो ये ज़ाहिर है कि चार महीने तो ये खेल चला नहीं है। ये तो इसके पहले भी हुआ होगा और इसके बाद भी चला होगा। जब जब रिलायंस का अपना नेटवर्क नहीं था तो वो BSNL का नेटवर्क इस्तेमाल कर रही थी। और किस तरह से इस निजी कंपनी ने BSNL के कर्मचारियों को करप्ट करके और उसके नेटवर्क का इस्तेमाल करके और BSNL को घाटा पहुँचाया और अपने आप को आगे बढ़ाया। BSNL के अधिकारियों को ये रिपोर्ट में ये भी ज़िक्र है कि एक रवि गांधी साहब हैं जो डायरेक्टर वीटीएम सेल थे उस समय और वो इस्तीफा देके रिलायंस कंपनी को उन्होंने उसको ज्वाइन कर लिया।
ज्वाइन किया।
तो ये जो एक तरीका है जिसमें प्राइवेट कंपनियों ने हमारे ही सरकारी संस्थानों को भ्रष्ट करके, उसके कर्मचारियों को मिला के और उसका पूरा फ़ायदा उठाया, सरकारी संस्थानों को नुकसान पहुँचाया, खुद को आगे बढ़ाया, उन्हीं के अधिकारियों, कर्मचारियों को अपने यहाँ नौकरी भी दे दी, क्योंकि वो सब जो सरकारी संस्थानों में प्रशिक्षित लोग थे उनको मालूम था कि ये सारा कैसे काम करना है। तो ये अब आप बताइए कि अगर इस काम को आप देशद्रोह की श्रेणी में नहीं रखेंगे तो इसको क्या कहा जाएगा?
जी।
हाँ और ये हम, ये हमारे नरेंद्र मोदी के सबसे प्रिय जो दो पूंजीपति हैं उसमें से एक हैं। और ये सबको मालूम है कि किस तरह से कोरोना के दौर में जबकि छोटे से लेके बड़ा व्यापारी को इतनी मार पड़ी है कि आज सब करा रहे हैं, ये कैसे हो गया कि दो सबसे बड़े पूंजीपतियों ने खूब फ़ायदा कमाया और उसमें से एक तो अब दुनिया का तीसरे नंबर का जो है सबसे अमीर आदमी बन गया। तो ये पूरी कहानी, ये इस बात का खुलासा है किस तरह से सरकारी संस्थानों को ये ख़त्म करके और निजी कंपनियों को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिसमें सीधे सीधे हमारे प्रधानमंत्री शामिल हैं। और एक बात और बता दें, ये जो मैंने कहा ये तो देशद्रोह है ही कि आप सरकारी संस्थान को नुकसान पहुँचा के किसी निजी पूंजीपति को फ़ायदा पहुँचा रहे हैं। देशद्रोह का एक और आ, मामला बनता है इसमें ये कि जो इंटरनेशनल कॉल्स हुई हैं वो इंटरनेशनल कॉल्स कुछ ऐसे देशों में भी हुई हैं जिसमें हो सकता है कि आप कुछ देश विरोधी तत्वों से बात कर रहे हो।
तो वो सारे नंबर हैं इसमें। तो ये जो उन देशों में जो बात हुई है, किसने बात की, अब आपको इसकी कोई जानकारी नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो कॉल हुई है ये नंबर से हुई है five three two zero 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 zero.
वो
अब आप पता करते, करते रहिए कि किसने कॉल की। तो BSNL के, के नेटवर्क को इस्तेमाल करके ये जो इंटरनेशनल कॉल्स हुई हैं, इस पे आ, मेरी जानकारी में हमारी एक पुलिस अधिकारी से बात हुई है, इसमें धाराएं 420, 418, आ, एक धारा 20 है, 25 है, 27 है, ये सारी धाराएं टेलीग्राफ एक्ट की, ये जो बात की तीन धाराएं हैं ये टेलीग्राफ एक्ट की हैं, जिसमें इस्टेब्लिशिंग, मेंटेनिंग और working unauthorised telegraph, internationally tampering with telegraph और fraudulently sending message without payments, ये टेलीग्राफ एक्ट 1885 की धाराएं हैं, ये सारी धाराएं लगती हैं। तो आ, कायदे से तो ये जो खुलासा BSNL ने खुद किया, ये कोई हमने नहीं ये जांच की है, ये BSNL के तीन अधिकारियों, बड़े अधिकारियों की जांच है। इसमें हमारी मांग है कि ये पता लगाया जाना चाहिए कि ये कौन लोग थे, किसके इशारे पे BSNL को भ्रष्ट करके उसके नेटवर्क का इस्तेमाल करके इंटरनेशनल कॉल्स की गई हैं। BSNL को तो नुकसान पहुंचाया ही गया है, अंबानी को फायदा पहुंचाया गया है, लेकिन इसमें किन लोगों ने किससे बात की है इसकी जांच होनी जरूरी।
जी, मैं एक चीज और दर्शकों के लिए बता दूं कि वो जो Jio के विज्ञापन की बात कर रहे थे, वो देश का कानून उसको मना करता है कि देश के प्रधानमंत्री की फोटो नहीं लग सकती है, और उसमें जो उनको पेनाल्टी लगी थी वो अगर मेरी याददाश्त सही है तो या तो पाँच सौ रुपये लगी थी या पाँच हजार के से कम लगी थी उस वायलेशन को करने के लिए।
जी। <laughs> बताइए।
तो खैर दूसरा मैं एक चीज और जो आपकी बात को मैं आगे बढ़ा दूं कि एक नहीं कई अधिकारियों ने उस समय, जो खास करके उत्तर प्रदेश के बारे में मुझे निश्चित जानकारी है, जो यहाँ के बड़े पदों पे थे, बड़े पद मतलब जो पूरे BSNL को ड्राइव कर रहे थे, मैं नाम एक का ले सकता हूं, जो या तो उन्होंने रिजाइन करके या जब वो उनका रिटायरमेंट हो गया उसके बाद तुरंत उन्होंने रिलायंस ज्वाइन कर लिया। और वो वो समय था जब रिलायंस का विस्तार हो रहा था, BSNL की तरफ से रिलायंस चाह रही थी कि उनकी तरफ लोग जाएं, और बहुत से यहाँ के सीजीएम लेवल के अधिकारी रिलायंस ज्वाइन कर रहे थे। और मैं एक बात कह दूं, वो थोड़ी सी भद्दी बात लगेगी, रिलायंस के बारे में मशहूर है कि रिलायंस खाना तो फ्री में दे देता है, लेकिन जब आपको शौचालय जाना होता है उसका पैसा वो इतना ज्यादा रखता है कि वो आपको खाने से की थाली से कई गुना ज्यादा होता है। तो ये रिलायंस की पुरानी आदत है कि वो एक पैसा अभी कम देगा, अभी आपसे कम लेगा, और जब सबको भगा देगा तो फिर वो उसको बढ़ाना शुरू करेगा। तो एक तो संदीप जी जल्दी से आप एक एक टिप्पणी आपसे ये चाहते हैं कि ये जो सरकार का कहना ना कि सेवा में सर्विस इंडस्ट्री में सरकार को नहीं है लेकिन ये जो सरकार की जब कोई इंडस्ट्री या वो रहती है तो वो उस प्राइस का एक तो बेंचमार्किंग होती है और प्राइस को कम रखने में भी सहायक होती है। चाहे वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हों चाहे वो इन एयरलाइंस में भी हमने देखा चाहे वो अब आप संचार में देख लीजिए चाहे वो आप शिक्षा और उसमें देख लीजिए। सरकारी स्कूलों के पैसे कम हैं प्राइवेट के ज़्यादा हैं आप अस्पताल में देख लीजिए।
जी जी।
तो BSNL को इससे बेदखल करने की जो साजिश है वो मेरे ख्याल में आम आम व्यक्ति के लिए तो मुश्किल समय आने वाला है।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बात है। हमारा मानना है कि देखिए, एक एक समाजवादी होने के नाते मैं ये मानता हूँ कि इंसान की जो मूलभूत ज़रूरतें हैं जो एक तो रोटी, कपड़ा, मकान होती हैं और इसके अलावा दो और होती हैं, वो है यातायात और दूरसंचार। ये पांच चीज़ों की जिम्मेदारी पूरी पूरी सरकार की बनती है। शिक्षा और स्वास्थ्य को भी मिला लें तो सात चीज़ें। ये सात क्योंकि वो हमारे हमारे जीवन के लिए ज़रूरी हैं। अगर हम इंसान के रूप में अपनी पूरी आज़ादी का इस्तेमाल करना चाहते हैं, अपने जीवन को अच्छी तरह से जीना चाहते हैं, तो शिक्षा और स्वास्थ्य भी ज़रूरी हैं। इसलिए रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, दूरसंचार, यातायात, ये सात चीज़ों को में तो निजी क्षेत्र का प्रवेश एकदम वर्जित होना चाहिए और ये सारी चीज़ें सरकार को चलानी चाहिए। आपको बता दें कि ज़्यादातर जो देश हैं जो जहाँ पे इंसान को बेहतर जीवन नसीब है, चाहे आप स्कैंडिनेवियन देशों की बात कर लें या आप दूसरे पश्चिमी देशों की बात कर लें, जापान की बात कर लें, वहाँ पे जो सेवा क्षेत्र है, सेवा क्षेत्र में भी जो ज़रूरी सेवाएं हैं मनुष्यों के लिए, वो सब सरकार के हाथ में है। जैसे शिक्षा, जी एट सारे देशों में शिक्षा सरकार के हाथ में। तो इसी तरह से तीस देश ऐसे हैं जि, जिनमें स्वास्थ्य व्यवस्था सरकार के हाथ में है, मतलब वहाँ इंसान को पैसा नहीं खर्च करना पड़ता अपना इलाज कराने के लिए। और उसमें एक छोटा सा देश है क्यूबा, जो कोरोना के समय जब त्राही त्राही मची हुई थी पूरे संसार में और हमारे यहाँ मरीजों की लाइन लगी थी अस्पतालों के बाहर, तो उस समय क्यू, क्यूबा अपने डॉक्टर दूसरे देशों में भेज रहा था, दूसरे देशों की मदद करने के लिए। हमारे यहाँ तो कम पड़ गए थे डॉक्टर और अस्पताल।
जी।
तो आ, कुछ चीज़ें हैं जिनके साथ बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, जिनमें मुनाफा कमाने के बारे में सोचना भी नहीं चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य से इस समय एक ऐसी सरकार आ गई है जो तो हर एक चीज़ में सिर्फ पैसा कमाने का ही सोच रही है।
मतलब आप <laughs> रेलवे के टिकट से लेके जहाँ वरिष्ठ नागरिकों और अन्य लोगों को जो पहले कंसेशन मिलता था ख़त्म कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के अंदर शिक्षा के अधिकार अधिनियम में बच्चों की जो फीस दी जाती थी सरकार की तरफ से वो बंद कर दी गई है। तो हर एक चीज़ में जो ये पैसा कमाने का की जो प्रवृत्ति है, और मुझे लगता है ये इसमें कहीं ना कहीं हमारे प्रधानमंत्री का गुजराती पृष्ठभूमि जो है वो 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 पीछे से काम करती है। वो खुद कह भी चुके हैं कि मैं गुजराती हूँ, मुझे मालूम है कि ये व्यापार वगैरह सब कैसे होता है। और इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि दो गुजराती व्यापारी उनके साथ एकदम इस तरह से जुड़े हुए हैं कि मोदी जी अडानी के जहाज़ में सफ़र करते हैं और अडानी को दुनिया का नंबर तीन जो है अमीर व्यापारी भी बना देते हैं। तो ये कुल मिला के देश के लिए नुकसानदायक है, इस तरह की सरकार और इस तरह की नीतियाँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद संदीप भाई इस चर्चा के लिए। लेकिन आप सब लोगों को भी, दर्शकों को भी ये चीज़ थोड़ा समझना होगा। मुश्किल हो सकता है BSNL का फ़ोन आप लें और उसमें थोड़ा दिक्कत हो, लेकिन फिर भी जहाँ तक संभव हो सरकारी फ़ोन यूज़ करें, सरकारी बैंक में पैसा रखें, वो लॉन्ग रन में वो हरदम ठीक रहेगा। और एक चलते चलते एक बात और मैं कह दूं, निजता का जब सवाल शुरू हो गया है, आपकी राइट टू प्राइवेसी की बात है, पेगासस से लेके ये सब लोग आज जिस तरह से आपके निजता में दखलंदाजी कर रहे हैं और अटैक कर रहे हैं, उसमें अगर सरकारी नियंत्रण में रहेगा तो शायद इस पे भी नियंत्रण रखना आसान होगा, नहीं तो प्राइवेट सेक्टर तो सब कुछ उसके लिए पैसा है, it's it's a business for them.
जी जी। हम्म। जी जी।
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.
धन्यवाद, नमस्कार।